Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
देखिए, इस कोरोना महामारी के दौरान लोगों के घरों में जो राशन है उसकी कमी आ गई है। मजदूर परिवार है वो बहुत ज़्यादा परेशान है। मजदूर परिवार को इस वक्त रोजगार की व्यवस्था नहीं है, इसलिए अब उसे राशन की दुकानों पर पहुंचना पड़ रहा है। और जब से सबको मालूम पड़ा है कि एक तारीख से राशन की दुकानों के ऊपर राशन मिलना शुरू हो गया है, तब से ही ये राशन की दुकानों पर भीड़ लगना शुरू हो गई है। और ये भीड़ की आप तस्वीरें इस वक्त आप देख रही देखिए आप, सुबह सात बजे से सुबह सात बजे से लोग आकर यहाँ पर बैठ गए हैं। आठ बजे से दुकान खुली हुई है, तब से राशन बट रहा है। लेकिन क्योंकि हर किसी को इस वक्त राशन चाहिए और राशन मजदूर वर्ग जो है वो सबसे ज़्यादा इस वक्त परेशान है, गरीब तबका जो है वो सबसे ज़्यादा परेशान है। राशन की दुकानों के ऊपर भीड़ लगी हुई है, तमाशा सा लग गया है। सोशल डिस्टेंसिंग की नियम, जो नियम बनाया सोशल डिस्टेंसिंग का, उन नियमों की पालना नहीं हो रही है, उसकी खुलेआम यहाँ पर धज्जियाँ उड़ रही है। एक एक मीटर की दूरी का फासला भी यहाँ पर नहीं नज़र आता है। सबसे बड़ी बात है कि धारा 144 लगी हुई है और आ, ऐसे में जब लोग यहाँ पर इतनी बड़ी संख्या में एक साथ जुट रहे हैं, तकरीबन डेढ़ सौ से 200 लोग एक साथ जब लाइन में आकर खड़े हो रहे हैं और उनके बीच का कोई फासला भी नहीं है, तो ऐसे में संक्रमण फैलने का खतरा भी बना हुआ रहता है। किसी को नहीं पता कि कोरोना संक्रमित व्यक्ति कोई है या नहीं है, किसकी तबीयत खराब है या नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी राशन की ज़रूरत इतनी है इस वक्त कि राशन की दुकानों पर भीड़ लगने लग गई है। यहाँ पर आ, ये भी देखने में आया है कि जब MTTV India इस राशन की दुकान पर पहुँचा था, उसके बाद में आ, यहाँ पर पुलिसकर्मी आ, आते हैं और एक एक मीटर की दूरी का फासला लोगों को करने की अपील करते हैं। लेकिन फिर वही चीज़ होती है कि जैसा ही कैमरा बंद होता है तुरंत प्रभाव से लोग वापस से एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं, लाइन धीरे धीरे आगे खसक खसकती है और लोग वापस से उस एक एक मीटर की जो सोशल डिस्टेंसिंग अपनानी चाहिए थी उसका उसको कोई भी इस वक्त यहाँ पे पालना करते हुए नज़र नहीं आ रहा है। सबसे बड़ी बात है कि सरकार ने जब से ये कहा है कि राशन की व्यवस्था उचित कर दी गई है, राशन लोगों के घर तक पहुंचा दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर एक तस्वीर ये नज़र आती है कि आ, सरकार को करना ये चाहिए था कि लोगों के घर पर सीधे राशन पहुंचाना चाहिए था, या फिर ऐसी व्यवस्था करते कि आ, कि पाँच पाँच लोग ही राशन की दुकान पर आ पाते। लेकिन ये तस्वीर जो आपको नज़र आ रही है अंदरकोट के नागफड़ी का जो इलाका है, नागफड़ी इलाके में राशन की दुकान है, वहाँ से ये तस्वीर है। और इस तस्वीरों को देखकर आप अंदाज़ा लगाइए कि किस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करने का जो निर्देश सरकार ने दिया, प्रशासन ने दिया, उसकी हवा हवाई, उसकी धज्जियाँ उड़ती हुई इन तस्वीरों में साफ तौर पर दिखाई देता है। अब देखते, देखना यह होगा कि प्रशासनिक अधिकारी इसी तरीके से राशन की व्यवस्था है उसको चलने देते हैं या फिर इस व्यवस्था में कोई संशोधन करते हैं, क्योंकि अगर संशोधन नहीं किया गया तो आ, सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं होगी। और मान लीजिए कोई कोरोना संक्रमित व्यक्ति यहाँ पर है या आ, किसी दूसरे फ्लू से संक्रमित व्यक्ति अगर यहाँ पर आता है तो उससे संक्रमण फैलने का डर भी इन लोगों के अंदर बना हुआ रहता है। और ये आज पहली तस्वीर यहाँ से हमने हम दिखा रहे हैं इस वक्त, एक्सक्लूसिव तस्वीर MTTV india के ऊपर है। लेकिन शहर के कई इलाके भी ऐसे हैं जहाँ पर राशन वितरित हो रहा होगा, वहाँ से भी तस्वीरें अलग-अलग हमारे पास जब आएगी तो हम अपने दर्शकों और प्रशासन तक भी पहुँचाने की कोशिश करेंगे कि सोशल डिस्टेंसिंग की पालना कड़ाई से करवाई जाए, अन्यथा हो सकता है कि किसी प्रकार का संक्रमण इन्हीं लोगों में जिसको बचाने की हम कोशिश कर रहे हैं वो बच ना पाए और इस तरीके से इनके बीच में आपस में लोगों में संक्रमण जो है वो फैल जाए। वहीं यहाँ पर एक दूसरी तस्वीर भी हमको नज़र आती है। जब हमने यहाँ पर राशन जो लोग लेने आए हैं उनसे हमने बातचीत की, हमने उनसे पूछा सुबह आठ बजे से खड़े हुए हैं, आ, पानी की पीने की व्यवस्था या घर वापस से गए, तो यहाँ से कोई भी शख्स अपने घर वापस नहीं गया है। कुछ लोग हैं जो आसपास में रहते हैं वो चले गए, लेकिन सुबह आठ बजे से लोग लगातार यहाँ पर रुके हुए हैं, डटे हुए हैं कि उनका नंबर जल्दी से जल्दी आए और वो जाएं। एक आरोप उन्होंने ये भी लगाया है कि राशन की जो व्यवस्था है वो बहुत धीमी गति से चल रही है। धीमी गति से होने के चलते ही उनका राशन मिलने के अंदर उनको लंबा इंतज़ार करना पड़ रहा है, आ, देरी इस वक्त उनको हो रही है। उसमें हमने एक सिक्योरिटी गार्ड है जिनकी ड्यूटी आ, किसी एटीएम पर रात की शिफ्ट में है, जब हमने उनसे बातचीत की तो उन्होंने देखिए किस आ, बिल्कुल स्पष्ट तरीके से ये कहा कि रात में ड्यूटी करनी पड़ती है और घर की राशन की व्यवस्था के लिए सुबह इन घंटों की लाइनों में लगना पड़ता है। तो बड़ी, एक बड़ी समस्या है इस वक्त लोगों के सामने और इस समस्या से निपटने के लिए प्रशासनिक अमले को बहुत जल्द कोई बड़ा फैसला लेना पड़ेगा, जिससे कि राशन की जो दुकानों पर इस वक्त भीड़ जुटने वाली है और जो जुट चुकी है उससे कहीं ना कहीं किसी बड़े संक्रमण से लोगों को बचाया जा सके।
सुबह आठ बजे सूचना मिली, वैसे ही हम यहाँ आ गए, वहाँ से लेके बस अभी तक तो बस यही नंबर आया है, वो भी सुबह शाम हो गई, अब पाँच बज गई। अब
हाँ, सुबह आठ बजे से यहीं खड़े हैं, घर नहीं गए अपने?
आठ बजे से यहाँ खड़े हम। घर गए थे लेकिन है ना वापस आ गए, क्योंकि वो चाय पी के आई थी, मैं चाय पी के नहीं आई थी सुबह, तो चाय पी कर फिर आ गई वापस। और जब से यहीं खड़ी हूँ।
आज उम्मीद है राशन मिल जाएगा?
उम्मीद तो लग रही है, पर अब नम, देख इसलिए तो घर नहीं जा रहे, नहीं तो फिर बोल रहे कल आ जाना, कल आ जाना, कल फिर वापस वही नंबर लगाना पड़ेगा।
घर में अभी राशन की व्यवस्था कैसी है, है या नहीं है?
नहीं है, यही है जो हमें ये मिलता है वही हमारे चलता है। फिर
आपका नाम?
सीमा।
भैया ऐसी बात है कि हमारे को आराम से मिलता है हमेशा, आज पहली बार हुआ है ऐसा, और आराम से मिलता है और लेन लगा के आपसे खड़े हैं, कोई परेशानी नहीं।
हम्म। कब से खड़े हो आज यहाँ पर?
सात बजे से खड़े हैं।
सुबह सात बजे से खड़े हो?
सात बजे से खड़े हैं। अभी कुछ पानी भी नहीं पिया हमने तो वहाँ से घर से ला के पानी भी नहीं पिया ना हमको कोई पानी पिलाया हम।
अच्छा,
सर हमारा व्रत है और कुछ भी हम खाया न पिया न कुछ भी। और कुछ नहीं, हमारे जब भी लाइन में लग रहे हैं।
घर में राशन है अभी? हाँ।
होते तो काय को आते हम, कल आ जाते।
हाँ।
इसीलिए हमें ना बहुत परेशान है।
और राशन की क्या व्यवस्था अभी चल रही है?
अभी तक बिल्कुल एक दस दस पंद्रह पंद्रह आधे आधे घंटे में एक आदमी निकल रहा है अंदर से।
अच्छा।
और अपने आदमियों को पहले देती जा रही है, वो गेहूँ तोलने वाला आवे, कोई दो आदमी राशन ले जाए, उनको पहले दे देते हैं।
हम्म।
और हम खड़े के खड़े ही हैं अभी तक।
कितना समय हो गया आप?
हम आठ बजे से खड़े हैं सुबह से।
अच्छा, आप तो इस समय भी ड्यूटी अपनी दे रहे हैं।
हाँ, मैं वैसे नाइट में हूँ, फाई रोड पे।
हाँ, मतलब ड्यूटी दे रहे हैं, लेकिन आपको आप अभी दिन में लाइन में आके लगना पड़ रहा है।
फिर हाँ, देखो क्या करें, अब सुबह आठ बजे से नाइट में ड्यूटी पे जाऊँगा दस बजे।
हम्म। कितना समय हो गया यहाँ पे खड़े हुए?
अब आठ बजे से आप लगा लो हिसाब।
सुबह आठ बजे से खड़े हैं यहाँ पर?
हाँ, ठेठ वहाँ पीछे ही पीछे चलेगी दारू के ठेके तक लाइन सुबह, वहाँ से अब आए यहाँ आए हम।
अच्छा।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।